नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Mr.Medicine Guru में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको जानकारी देने वाले हैं argicom sachet के बारे में, जो कि आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। दोस्तों, argicom sachet या फिर argicom granules, आप इसे दोनों नामों से जान सकते हैं। इसके यूजेस, बेनिफिट, साइड इफेक्ट, साथ ही साथ इसकी एमआरपी, डोज क्या होती है, किस कंपनी की मेडिसिन है, pregnancy में महिलाओं को इसे क्यों रिकमेंड किया जाता है, पूरी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो के माध्यम से argicom granules के बारे में देने वाले हैं। तो बने रहिएगा वीडियो के लास्ट तक। और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि मेडिसिन से रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन हम शेयर करें वो आप तक नोटिफिकेशन के माध्यम से जरूर जाए। argicom sachet के कंपोजिशन की बात करते हैं, यानी इंग्रेडिएंट्स कौन सा है इसमें, तो जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, each sachet 5 gram content L arginine 3 gram, zinc sulphate monohydrate IP equivalent to elemental zinc 10 mg, folic acid IP 2.5 milligram. तीन कंपोजिशन से मिलकर के बनी यह मेडिसिन होती है और मैकमिलन फार्मास्यूटिकल कंपनी के द्वारा बेची जाती है। एमआरपी की बात की जाए, यानी कीमत की बात की जाए, तो बावन रुपये जो है मौजूदा टाइम में इसकी एमआरपी है। दोस्तों, इस पे एमआरपी नहीं लिखी हुई है, जो आप सचेत सामने देख रहे हैं यह एक सैंपल पैक है। बाकी जो मौजूदा टाइम की एमआरपी है फिफ्टी टू रुपीज़ है। बाकी समय अनुसार एमआरपी बढ़ती रहती है। यूज की बात करते हैं तो बेसिकली इसको pregnancy के दौरान महिलाओं में रिकमेंड किया जाता है, जिन महिलाओं में प्रीक्लेम्पसिया, iugr, ओलिगोहाइड्रामनिओस इस तरह की प्रॉब्लम्स हुई रहती हैं या होने की संभावना रहती है, वहाँ पर इसका रिकमेंडेशन होता है। साथ ही साथ दोस्तों, इसका एक बहुत ही अच्छा रोल होता है amnioticfluid इंडेक्स में पानी के स्तर को मेंटेन करना। जिन महिलाओं में दोस्तों amnioticfluid इंडेक्स में पानी का स्तर कम रहता है, वहाँ पर आप देखेंगे कि जो शिशु रहता है वो प्रॉपर तरीके से डेवलप नहीं होता है, साथ ही साथ वो प्रॉपर तरीके से मूव भी नहीं कर पाता है, मूवमेंट कम हो जाती है। तो amnioticfluid इंडेक्स में पानी के स्तर को भी बढ़ाता है दोस्तों। पानी का स्तर जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे दोस्तों, जहां पर एक झिल्ली नुमा आकार आपको दिख रही होगी स्ट्रक्चर में, और वहां पर बेबी जो है एक जगह पर स्थिर है, उसके जो साइड साइड में जो है वो पानी के जो है वो रहते हैं, या लिक्विड कह सकते हैं या फ्लूइड कह सकते हैं, वहाँ पर जो है बेबी आराम से रहता है और उसी में मूवमेंट करता है उसी पानी की बदौलत। तो ये जो है पानी के स्तर को भी बढ़ाने में हेल्प करती है। बात करेंगे दोस्तों इसके और क्या एडवांटेज हैं, तो इससे आपको यह एक जो है एंटीऑक्सीडेंट की तरह कार्य करता है, इससे आपको जो है एनर्जी भी मिलती है दोस्तों, ताकत भी मिलती है। और ओवरऑल जो इसका यूज है प्रीक्लेम्पसिया, iugr, ओलिगोहाइड्रामनिओस और amnioticfluid इंडेक्स में पानी के स्तर को मेंटेन करना। अब हम जानेंगे डोज के बारे में दोस्तों। तो अगर माइल्ड सिम्टम्स है यानी कम प्रॉब्लम रहती है तो वहाँ पर वन सचेट ओडी का इसका डोज होता है, यानी सिंगल सचेट एक दिन में लेना रहता है। बाकी कुछ अगर सीवियर प्रॉब्लम है, ज़्यादा प्रॉब्लम डॉक्टर को दिखती है, तो वहाँ पर इसका डोज बीडी भी रिकमेंड करते हैं, यानी सुबह और शाम। तो ये सारे दोस्तों इसके यूजेज और बेनिफिट के बारे में जानकारी थी। अब हम जानेंगे इसके कुछ साइड इफेक्ट के बारे में। तो इस सचेट के लेने से कुछ पेशेंट में थोड़ा बहुत गैस वाली प्रॉब्लम या फिर महिलाओं में दोस्तों, चूँकि pregnancy में आप देखते हैं नौसिया और वॉमिटिंग की प्रॉब्लम आम रहती है, तो इस सचेट के लेने से कुछ महिलाओं में नौसिया और वॉमिटिंग की टेंडेंसी भी बढ़ जाती है।
बहुत ज़्यादा कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है। इस तरह की जो साइड इफेक्ट होती हैं वो धीरे धीरे ठीक हो जाती हैं। किसी तरह का हार्मफुल साइड इफेक्ट दिखे तो डॉक्टर से कंसल्ट करें, उसके बाद इसका यूज करें। और हमारे द्वारा दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो, यूजफुल लगी हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। मिलेंगे आपसे इसी तरह की किसी अन्य वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।